हेलो एवरीवन फ्रेंड्स, आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। online exam से पहले मोबाइल में क्या सेटिंग करना है, आज के वीडियो में आप सभी स्टूडेंट्स के लिए कंप्लीट ट्यूटोरियल वीडियो लेकर आया हूं। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है और online exam के बारे में, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के बारे में ऐसे ही आपको लेटेस्ट अपडेट चाहिए तो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आपके मन में कोई भी डाउट्स है तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए online exam से पहले मोबाइल में क्या क्या सेटिंग करना है सीखते हैं। तो फ्रेंड्स, online exam से पहले सबसे पहले आपको ये काम करना है, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन करनी होगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है अपने मोबाइल की सेटिंग, तो मैं इस पर क्लिक करके ओपन करता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है अपने मोबाइल की सेटिंग और आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन को सर्च करना होगा। आप यहाँ पर नोटिफिकेशन को सर्च करने कैसे करना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर की साइड पर सर्च वाला ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। यदि आपको कोई भी मोबाइल है, MI है, Realme है, सैमसंग है, किसी के भी मोबाइल में सर्च वाला ऑप्शन होता ही है। तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल की नोटिफिकेशन को डिसेबल करना होगा। अपने मोबाइल की नोटिफिकेशन को आपको डिसेबल क्यों करना है, क्योंकि यदि आप online exam अटेंड कर रहे हैं, online exam चल रही है और आपके एग्ज़ाम में यदि कोई भी नोटिफिकेशन आता है, whatsapp का नोटिफिकेशन आता है या फेसबुक का नोटिफिकेशन मिलता है आपको, तो आपके एग्जामिनर को ऐसा लग सकता है आप कोई चीटिंग कर रहे हैं, इसलिए आपको नोटिफिकेशन को डिसेबल करना है। और नोटिफिकेशन आपके यदि इनेबल है, कोई भी आपको whatsapp का मैसेज मिलता है या फेसबुक का नोटिफिकेशन मिलता है तो आपकी एग्ज़ाम टर्मिनेट हो सकती है, इसलिए नोटिफिकेशन को डिसेबल करना ज़रूरी है। तो आपको नोटिफिकेशन को कैसे डिसेबल करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन करना है और मोबाइल की सेटिंग ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर के साइड पर सर्च वाला ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और नोटिफिकेशन ऐसा सर्च करना है। नोटिफिकेशन सर्च करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सर्च वाला ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर नोटिफिकेशन के बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं सेकंड वाला ऑप्शन है नोटिफिकेशंस का, इस पर आपको क्लिक करके ओपन करना है। तो मैं इस पर क्लिक करके ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे ऐप्स आपको मिल जाएंगे। आपके मोबाइल में जितने भी ऐप्स हैं यहाँ पर दिखने लगेंगे और सभी के आपको नोटिफिकेशन डिसेबल करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस पर आपको क्लिक करके नोटिफिकेशन डिसेबल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपने मोबाइल के सभी ऐप के नोटिफिकेशन डिसेबल करता हूँ। मुझे तो online exam अटेंड करना नहीं है, इसलिए मैं इसे फिर से इनेबल करता हूँ। आपको सिर्फ नोटिफिकेशन को डिसेबल करना है। तो फ्रेंड्स, ये थी फर्स्ट ट्रिक। online exam से पहले सबसे पहले आपको ये एक काम करना है। और सेकंड काम क्या करना है, सेकंड ट्रिक ये है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, फिर से आपको अपने मोबाइल के मेन सेटिंग में आना है। मेन सेटिंग में आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सेकंड ट्रिक आपको ये करना है, फिर से सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको APP ऐसा सर्च करना होगा, ऐप सर्च करना है। ऐप सर्च करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पर ही ऐप्स का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। और ऐप्स पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सेकंड नंबर पर है मैनेज ऐप्स। मैनेज ऐप्स पर आपको क्लिक करना होगा क्योंकि आपको ऐप्स को मैनेज करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैनेज ऐप्स को मैं ओपन करता हूँ। मैनेज ऐप्स पर ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे आपको स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपके मोबाइल में जितने भी ऐप्स हैं यहाँ पर आपको मिल जाएंगे और यहाँ से आप अपने मोबाइल के ऐप्स मैनेज कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सर्च अमंग 249 ऐप्स, 249 ऐप्स को आप मैनेज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और आपको यहाँ पर आपको क्रोम को सर्च करना है, गूगल क्रोम को सर्च करना होगा। सर्च करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है गूगल क्रोम का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। इस ऐप को आपको ओपन करना होगा। तो मैं यहाँ पर क्लिक करके ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये आपकी गूगल क्रोम की ऐप ओपन हुई है और आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐप परमिशन, ऐप परमिशन का ऑप्शन आपको मिल गया है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं camera, contact, location, microphone, storage सभी को आपको इनेबल करना होगा। लोकेशन, माइक्रोफोन सभी को इनेबल करना है ताकि आपके online exam में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो फ्रेंड्स, ये थी सेकंड ट्रिक, इसे आपको इनेबल ही करना होगा। तो फिर से बैक आना है और चलिए थर्ड ट्रिक क्या है सीखते हैं। तो फिर से आपको सेटिंग के बैक आना होगा और अब आपको अपने मोबाइल का प्ले स्टोर ओपन करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अपने मोबाइल का प्ले स्टोर कहाँ है। तो ये है अपने मोबाइल का प्ले स्टोर, इसे आपको ओपन करना होगा।
तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आपको प्ले स्टोर ऐप ओपन करना होगा। प्ले स्टोर ऐप ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको गूगल क्रोम सर्च करना है। तो मैं यहाँ पर गूगल क्रोम सर्च करता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं Google Chrome fast and secure का ऐप आपके सामने है। तो आपको अपडेट पर क्लिक करना है। आपका जो मोबाइल है उसमें गूगल क्रोम ऐप अपडेटेड होना चाहिए। यदि आपके मोबाइल में गूगल क्रोम ऐप अपडेटेड नहीं है तो आप एग्ज़ाम प्रॉपर तरीके से अटेंड नहीं कर सकते, इसलिए आपको गूगल क्रोम ऐप अपडेट ही करना होगा। तो गूगल क्रोम ऐप अपडेट कैसे करना है, प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पर गूगल क्रोम सर्च करना है और अपडेट पर क्लिक करके आपको अपडेट करना होगा। तो मैं यहाँ पर अपडेट को क्लिक करके अपडेट करता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वेटिंग फॉर डाउनलोड, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल गया है। तो आपका गूगल क्रोम ऐप थोड़ी देर में अपडेट हो जाएगा। तो इसी तरह से आपको मेन 3 ट्रिक्स करना होगा। तो फ्रेंड्स, चलिए फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में। और फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको फ्री में नोटिफिकेशन मिल सके। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।